नमस्कार दोस्तों दोस्तों पीतल के कड़े, सोने चांदी के कड़े, tambe के kare, लोटे, लोहे के कड़े, ये कड़े जो हैं, इतने तरह के जो कड़े हैं, ये पहनने से क्या फ़ायदे होते हैं, क्या चमत्कारी फ़ायदे होते हैं, आज के इस video में हम यही जानने वाले हैं। दोस्तों शुद्ध धातु का कड़ा पहनने से यह हमें बहुत सारी समस्याओं से बचाता है, दुर्घटना से बचाता है, अकाल मृत्यु से बचाता है। कड़ा पहनने से भाग्य उदय होता है, बंद किस्मत खुल जाती है। दोस्तों आज इस video में सोना, चांदी, पीतल, तांबा और लोहे के कड़े पहनने के क्या चमत्कारी फ़ायदे हैं ये मैं बताऊंगा। और फिर जो आपको अच्छा लगे, जो आपके सामर्थ्य में हो, वैसा वाला कड़ा आप ज़रूर पहने। आपके जीवन में परिवर्तन अवश्य आएगा, ये बात मैं लिख कर देता हूँ। तो सबसे पहले बात करते हैं tambe के kare अगर हम पहनते हैं तो हमारे जीवन में क्या चेंजेस आते हैं। तो दोस्तों इसे पहनने से मन हमेशा शांत रहता है, बॉडी का बैलेंस बनाए रखता है, ये हमें बीमार नहीं पड़ने देता इसे पहनने से। साथ ही ये ब्लड को यानी कि रक्त को शुद्ध करता है, खून को बढ़ाता है। इसे पहनने से हर फील्ड में हमें आर्थिक लाभ मिलता है। साथ ही इसे पहनने से हमें तंत्र बाधा भी नहीं लगती। साथ ही किसी भी प्रकार के ग्रह का दुष्प्रभाव हमें नहीं सताता। साथ ही नपुंसकता जैसी समस्या से जो इंसान ग्रसित है उसे भी tambe का kara ज़रूर पहनना चाहिए, इससे लाभ मिलता है। अब बात करते हैं सोने और चांदी के kare पहनने के क्या फ़ायदे होते हैं। जो भी इंसान सोना या चांदी का कड़ा पहनता है उनसे माँ लक्ष्मी हमेशा खुश रहती है। माँ लक्ष्मी की कृपा उन्हें हमेशा जीवन भर मिलती रहती है और जीवन में किसी भी चीज़ की कोई कमी उन्हें नहीं रहती। दाम्पत्य जीवन भी अच्छा गुजरता है। सोना हो या चांदी, कोई भी कड़ा पहनने से जीवन में तेज़ी से परिवर्तन आता है। इंसान सक्सेस की ओर बहुत ही तेज़ी से बढ़ने लगता है। इसे पहनने से शुक्र ग्रह मजबूत हो जाता है। जो इंसान बार-बार बीमार पड़ते रहता है, ऐसा इंसान अगर सोना या चांदी का कड़ा पहने तो फिर उसका स्वस्थ जो है, स्वास्थ्य जो है, हेल्थ जो है वो बहुत ही अच्छा हो जाता है, वो बार-बार बीमार नहीं पड़ता। अब बात करते हैं कि लोहे का कड़ा पहनने से क्या होता है। तो लोहे का कड़ा पहनने से शनि की कुदृष्टि से बचा जा सकता है, वाहन दुर्घटना से बचा जा सकता है। लोहे रिलेटेड बिजनेस करने वाले जो लोग भी हैं उन्हें फ़ायदा मिलता है। लोहे का कड़ा पहनने से इंसान की कुंडली में शनि मजबूत हो जाता है और उसके बाद शेयर मार्केट, जुआ या अन्य तरह के जो भी ये जो रास्ते में मैंने कहा, इन चीज़ों से इंसान को धन बहुत अधिक मात्रा में आती है। काले धन की जो प्राप्ति है वो बहुत ही अधिक मात्रा में होने लगती है इंसान को। तो दोस्तों कड़े से जुड़े जो इन्फॉर्मेशन मैंने आपको आज बताई है वो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जाके ज़रूर बताइएगा और अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस चैनल को, क्योंकि मैं इस तरह के इन्फॉर्मेशन लाता रहता हूँ। तो मिलता हूँ अगले video में, तब तक के लिए टाटा।